साल 2018 में बिग वजट की फिल्म में रिलीज हुई बॉलिवुड के तमाब बड़े सेलिबर्टी अपनी फिल्मों को साल 2018 में लेकर आए लेकिन कुछ सूपर डूपर हिट सावित हुए और कुछ फ्लॉप सावित हुए हम बात करने हैं बॉलिवुड के तीन खान सल्मान आमिर और शारुक के बारे में सल्मान और आमिर और शारुक की फिल्म में साल 2018 में रिलीज हुई लेकिन इन फिल्मों को लोगों ने बुरी तरीके से नकार दिया सबसे पहले बात करेंगे सल्मान खान की फिल्म रेस 3 के बारे में जिसे साल 2018 की ईद की मौके पर रिलिस किया गया था सल्मान की फिल्म रेस 3 का बजट करीब 1.500 करोड के आसपास था और इस फिल्म में उनके अपॉजिट जैकलिन फर्णार्डर्ज, साकिप सलीम, अनिल कपूर, बोवी देवल नजर आये थे उनकी इस फिल्म का डिरेक्शन किया था रेमोड सुजा ने और ये फिल्म बुरी तरीके से फ्लॉप होई इस फिल्म को लेकर लोगों के बीच में एकसाइटमेंट काफी जादा थी लेकिन मुवी क्रिटिक्स ने इस फिल्म को अच्छा रिस्पॉंस नहीं दिया इसके बावजूद ये फिल्म बुरी तरीके से फ्लॉप साबित हुई सल्मान खान की फिल्म बुरी का बजट करीब 1500 कुरूर के आसपास था और सल्मान खान ने अपनी इस फिल्म से काफी जादा उम्मीदे लगाए बैठे थे लेकिन उनकी ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर अपना जल्वा विखिरने में नाकाम्याब साबित रही सल्मान खान की फिल्म रेस्तिरी के फ्लॉप होने के बाद आमिर खान की फिल्म ठाक सुंदुस्तान का लोगों ने बड़ी बेसबरी सिंतिजार किया लेकिन जब ये फिल्म दिवाली के एक दिन बाद यानि 8 नॉमबर को रिलीज हुई तो इस फिल्म का भी बुरा हाल हुआ हलाकि इस फिल्म ने पहले दिन की कमाई में सभी आकड़े पीछे कर दिये ठाक सुंदुस्तान के पहले दिन का कलेक्शन था करीब 52 करोन रुपे लेकिन दूसरे दिन ही इस फिल्म के कलेक्शन में भारी गिरावट आई और ये फिल्म बीकन के आंदर तक वॉक्स ओफिस पर ओंधे मुग गिर गई ये शिराज बैनेर के तले इस फिल्म का बजट करीब 220 करोन रुपे था और बताय जा रहा है कि 15 सालों के बाद आमिर खान की कोई फिल्म इतनी बुरी तरीके से फ्लॉफ हुई है ठक सुवंदुस्तान का ये हशर देखने के बाद लोगों की उमीदे थी शारू खान की फिल्म जीरो पर और शारू खान की फिल्म जीरो को 21 दिसम्बर को रिलीज किया गया शारू खान की इस फिल्म में उनके अपोजिट करेटना कैफ और अनुश्का शर्मा नजर आई और इस फिल्म में शारू खान ने एक बोने का किरदान ने भाया था इस फिल्म में बोने का किरदान यानि बवा सिंग का एक फणी करेक्टर था हाला कि इस फिल्म को भी लोगों के excitement काफी थी लेकिन जब ये फिल्म box office पर release हुई तो इस फिल्म का भी हशर ठक सुवंदुस्तान और race 3 कहीं ही जैसा हुआ आपको बताना चाहेंगे कि जीरो फिल्म का बजट करीब 200 क्रोड के आसपास है और ये फिल्म शारु खान की फिल्म जब Harry Matt Sejal के बाद एक बड़ी फिल्म थी लेकिन ये फिल्म भी बूरी तरीके से flop सावित हुई जीरो फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन था 20 करोड और इस फिल्म ने अगले दिन यानि शेनिवार का कलेक्शन किया था करीब 18 करोड रुपे और इंडिया टूडे की मताबिक रभिवार को भी जीरो का बिजनर ठंडा रहा और ये कुल 17 करोड ही जुटा पाई इस तरह फिल्म जीरो ने तीन दिन में महज 15-56 करोड रुपे का कलेक्शन किया है जाहिसी बात है जीरो फिल्म भी फ्लॉप साबित हुई तो दोस्तों हमने आपको बताया बॉलिवुड की तीन खांस सल्मान, आमिर और शारुक के फिल्मों के बारे में इन तीनों खांस की फिल्मों को लोगों ने बुरी तरीके से कार दिया और ये सभी फिल्में फ्लॉप साबित हुई लेकिन वही दूसरी और साल 2018 में रिलीज हुई फिल्मों के तरफ आए जाए तो बागी टू, पदबावत, सत्त मैव जते, अक्षे कुमार की गोल्ड, बधाई हो, अंधाधुन जैसी फिल्में रिलीज हुई और इन ये फिल्में बिग बजट की नहीं थी, ये लो बजट की फिल्में थी लेकिन इन फिल्मों को लोगों ने बहुत जादा पसंद किया और इन फिल्मों का कलेक्शन काफी चुका देने वाला रहा और इस खबर पर आपका क्या कहना है नीचे दिये गए कमेंट सेक्शन के जरीए हमें जरूर अपनी राय दे